Hello dear students, last class हमने बहुत अच्छे से concept को जान लिया था, Alpha Beta गामा, और उसी concept पे बेस्ड एग्जांपल नंबर फाइव को बहुत अच्छे से कर लिया था। अब हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। बट उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोग अगर इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत आसानी से मिल सके। ठीक है, अब हम लोग जा रहे हैं एक्सरसाइज 2.2 का फर्स्ट क्वेश्चन। आपको पता है ना, चलिए चलिए देखिए बोर्ड पर देखिए।
आपका क्वेश्चन कहता है find the zeros of the following quadratic polynomial and verify the relationship between the zeros and coefficient.
बेटा आपको कुछ concept जैसा क्वेश्चन नजर आ रहा है ना, यस और नो, जो कि हमने लास्ट क्लास में concept कर रखा है कि सर Alpha Beta और कोफिशिएंट के बीच में रिलेशनशिप हमने पढ़ रखी है। अगर अगर ये concept आपने नहीं देखा है तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा और वहां पर जाके concept देखिए, फिर इन क्वेश्चनों पर अप्लाई करिए। ठीक है, चलो आपका पहला क्वेश्चन क्या कहता है। बिफोर that आप उससे पहले एक जानो कि सर आपकी जो Quadratic Polynomial होता है वो ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी, यस और नो गाइस। एक Quadratic Polynomial की अगर मैं बात करूं तो यही फॉर्म होती है, यस और no. A word has its own definition. If it has maximum degree two, that means it has only two zeros, one is alpha and one is beta. Now what we want to do now, what is the relationship between this term and what is the relation between this term. That means in term के साथ ही तो मुझे relationship बतानी है कि एक polynomial के अगर coefficient भी है, एक polynomial के अगर जीरोस में, तो उन दोनों के बीच में रिलेशनशिप। अब देखिए अपना फर्स्ट क्वेश्चन बोर्ड। आपका फर्स्ट क्वेश्चन कहता है आपका जो polynomial है वो है x square minus two x minus eight. आपका ये polynomial है। अगर इस polynomial की मैं बात करूं sir, what type of polynomial is there sir, Quadratic Polynomial, द्विघाती बहुपद, यस और नो। आपको याद है middle term splitting, yes. Now middle term splitting बहुत इजी क्वेश्चन है, आराम से सीखिए आप लोग। देखो Middle Term Splitting में क्या करते हैं बेटा, फर्स्ट टर्म को और लास्ट टर्म को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जब एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई माइनस एट से किया तो रिजल्ट आ गया आपका माइनस का eight x square, very good. और आपका जो मिड टर्म है वो कितना है, माइनस का टू एक्स। यहाँ पर लिख देता हूं मैं माइनस का टू एक्स। अब आप मुझे खाली इतना बताओ कि सर एट किस किस के टेबल में आता है, ठीक है ना। वन एट जा एट, टू फोर जा एट, फोर टू जा एट, एट वन जा एट। बेटा फैक्टर तोड़ने के बहुत सारे मेथड है, आप एलसीएम से भी तोड़ सकते हो, बट मैं चाहता हूं कि कुछ क्वेश्चन आप लोग टेबल से करो जो डायरेक्ट हो जाते हैं। देखो अब बेटा ऐसे फैक्टर जिसको प्लस माइनस करें तो टू है, one is there and one is here, one is there and one is here, एक यहाँ पर है एक वहां पर है। देखो फटाफट सर, टू में से फोर गए माइनस टू, फोर में से टू गए प्लस टू, तो ऐसी value पुटअप करना है जो माइनस ले आए। तो आप देखो टर्म तोड़ना चालू, x square माइनस का टू एक्स माइनस का एट। तो अगर आप लोग इसके टर्म तोड़ोगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स कर दो, प्लस का टू एक्स कर दो, माइनस का एट। मुझे ऐसा क्यों करना पड़ा, क्यों? क्योंकि माइनस प्लस माइनस होता है, जब फोर में से टू लेस करूंगा तो माइनस का टू, क्योंकि बड़ी वैल्यू माइनस फोर क्या है। अब देखो इधर, अब इन दोनों में कॉमन क्या रहा बेटा, एक्स, इधर से क्या बच गया एक्स माइनस फोर प्लस का टू, क्या बच गया एक्स माइनस फोर। याद है ना बेटा, अगर ये टर्म बिल्कुल सही होती है, अगर इफ ये टर्म हमारी सेम होती है, सिमिलर होती है, तो हमारा जो Middle Term Splitting वो बिल्कुल ठीक है, और इनकेस अगर गलत होती है तो मिडिल टर्म की पोजीशन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत है। आप लोग कंसेप्ट जरूर देखना। कुछ बच्चे कहेंगे सर माइनस फोर और माइनस टू, हमें पता है कि सर माइनस टू बड़ा होता है, हमें तो पता है नेगेटिव टर्म बड़ी होती है और उससे जो बड़ी वैल्यू होती है वो नेगेटिव टर्म में, नेगेटिव डिजिट्स के अंदर अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले मैं बता देता हूं जो छोटी वैल्यू होती है वो बड़ी होती है, जो बड़ी होती है छोटी। बट ध्यान रखना जब प्लस माइनस की बात आए, जब प्लस माइनस की बात है तो बस आप इतना करो, माइनस प्लस माइनस करो, फोर में से टू गए टू, और दोनों में जो बड़ी वैल्यू उसके आगे जो सिंबल हो वही लगा दो, वह कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। चलो अब यहाँ पर कॉमन क्या आ रहा है, एक्स माइनस फोर, और इधर से क्या बच गया बेटा एक्स, इधर से बच गया टू। ना हमारे पास क्या वैल्यू आ गई बेटा, नजर आ रहा है कुछ एक्स की फॉर्म में? Yes, finally we got the factor of this polynomial. हमने तो पहले ही बताया था कि सर हम फैक्टर मिलेंगे, अब इसको जीरो जीरोस निकालना है तो इन फैक्टर के इक्वल टू क्या दिखा दो, जीरोस। दाओ यहाँ पर क्या दिखो लिखोगे, यहाँ लिखोगे फॉर जीरोस। देखो फटाफट, for zeros, for zeros x minus four equal to zero and बोलो बेटा x plus two equal to zero. Minus four इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा और x plus two उधर जाएगा तो बेटा माइनस हो जाएगा। बताओ यस और नो बेटा, क्या हो जाएगा, minus two. That means now finally we got the zeros of that polynomial. क्यों? क्योंकि वो ये वो संख्या है जो पॉलिनोमियल को जीरो बना देगी। अब पुट करके देख लेना, कोई सी वैल्यू पॉलिनोमियल में रख के देख लेना, हमने नाइन्थ क्लास में सीखा है, यस और नो, आप लोग रख के देख लेना, ठीक है। Finally what may be call in other language alpha and beta, yes और नो, ग्रीक लेटर यूज कर लिए। अब यहाँ पे लिख देता हूं मैं for relationship, for relationship between, बहुत बढ़िया, बिटवीन अल्फा बीटा एंड, बोलो बेटा, between alpha beta and A B C. Now you know guys concept के अप्लाई कंसेप्ट, यस और नो, आपको याद है वो concept? Yes. Alpha plus beta equal to minus b by a. Don't call it, don't call it formulas, only learn concept. Its name is concept. Now alpha, what is the value of alpha? 4, plus what is the value of beta? Minus 2. And now here what is the value of b? Very good. What is the value of a? Say in the polynomial. Yes sir, x square, x square minus 2x minus 8. That means this is your a, this is your b and this is your c. Yes or no? Very good. X square का coefficient a होता है, x का coefficient b होता है, और सिंगल डिजिट जो अकेली होती है जिसके पास कोई वेरिएबल नहीं होता उसको क्या बोलते हैं बेटा? C, कांस्टेंट हम बोलते हैं। Now what is the value of b बेटा? Minus two, that means sir पहले से ही माइनस है। Very good. And what is the value of a? जब किसी वेरिएबल के टर्म के साथ कुछ भी नहीं लिखा होता तो हमेशा वन होता है, तो यहाँ पे वन आ गया, प्लस माइनस माइनस, फोर में से टू गए टू, अब यहाँ पर टू। तो देखो हमारी रिलेशनशिप बेटा प्रूफ हो गई कि नहीं हो गई, बताओ यस और नो। ना पहले रिलेशनशिप प्रूफ होगी। सेकंड हमको पता है अल्फा इंटू बीटा, याद है ना ये concept? Very good. Alpha की वैल्यू कितनी है? बोलो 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 फटाफट बोलो, फोर। Very good. बीटा की वैल्यू कितनी है? Minus two. Now what is the value of c? Sir minus eight. And what is the value of a? One. Four two जा माइनस एट, जिसके जिसके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं होता हमेशा वन होता है। तो ये आपका कंसेप्ट, ये भी आपका अप्लाई हो गया। तो आपका यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो रहा है। सेम कंसेप्ट है, सारे क्वेश्चन में अप्लाई होगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, आपको नजर आ रहा है polynomial? Very good. Now once again what type of polynomial is there? Sir quadratic polynomial. So what we have to do now, right now, middle term splitting, middle term splitting, very good, splitting. Now multiply first term into last term, very good, 4s square multiply 1 equal to 4s square, and what is your middle term? Minus 4s. Sir 4s के ऐसे सेपरेट करो फैक्टर की प्लस माइनस करें तो माइनस का 4s आ जाए। तो मैंने तो आपको पहले ही समझाया सर 4 किस किस के टेबल में आता है? सर 1 इंटू फोर, टू इंटू टू, फोर इंटू वन, और किसी अदर टेबल में आता है 4? आता है, चलो ठीक है, वेरी गुड। अब देखो इधर बेटा, ऐसे टर्म लो अगर जिसको सॉल्व करूं तो मेरा 4 आए, तो सर ये टर्म भाई 2 और 2 4, बट सर अगर ये माइनस लाना है तो यहाँ कंसेप्ट देखो, माइनस का 2s कर दो सर, माइनस का 2s कर दो और यहाँ पे आ गया 4s। क्या इनको मल्टीप्लाई करने पर प्लस का 4s आ रहा है? जी बिल्कुल, टू टू जा फोर, फोर एस स्क्वायर, वेरीफाई हो गया। दैट मीन्स ये कंसेप्ट वेरीफाई हो गया। ठीक है, अब रख दो फोर एस स्क्वायर माइनस का फोर एस प्लस का वन। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वो फैक्टर, कौन कौन से फैक्टर तोड़े हैं आपने, माइनस का टू एस माइनस का, फिर से बोल रहा हूँ बेटा, टू एस प्लस का वन और इधर आ गया फोर एस स्क्वायर। अब नाउ यहाँ पर हम लोग क्या ले लेंगे बेटा, एक ही तो टर्म बचे, कॉमन है sir. Four S square two S, मतलब that means आप देखोगे सर एक तो दोनों किसके टेबल में आते हैं, टू के में, इधर एस दो बार है, इधर एक बार है, तो एक बार एस इधर आ गया, इधर से क्या बच गया बेटा टू, और इधर से बच गया एस। वेरी गुड। अब यहाँ से देखो जब ये पूरी की पूरी टर्म बेटा चली गई है बाहर, तो यहाँ क्या बचा होगा, माइनस का वन। अब बच्चे यहाँ कंफ्यूज होते हैं सर यहाँ क्या कॉमन लिया जाए, तो क्या मैंने वन का टेबल नहीं सिखाया? बिल्कुल सिखाया, क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर में मैंने क्या सिखाया, यही तो सिखाया है। देखो इधर टू और वन किसके टेबल में आते हैं सर, माइनस वन के टेबल में, वन के माइनस वन के टेबल में टू किस पे आता है बेटा, टू एस, और ये यहाँ पर क्या बच गया, जब यहाँ पर आ गया तो बताओ मुझे माइनस का वन बच गया। इसलिए तो मैंने कहा था जब कुछ नहीं बचता तो वन बचता, क्योंकि वन तो बाहर चला गया। अब क्या कॉमन आ रहा है, देखो आ गया ना, जब ये टर्म वैल्यू सेम आ जाए that means हम लोग बिल्कुल राइट पोजीशन पे हैं, किसके, Middle Term Splitting के। तो यहाँ पर अब क्या आ गया, टू एस माइनस वन एंड इधर से बच गया two S minus one. Now finally we got the factor of this polynomial. Now what we have to do now, क्या करना पड़ेगा अब हमें सर, जीरोस निकालना पड़ेगा। Now for zeros, यहाँ पे क्या लिख देंगे, फॉर जीरोस, जैसे अभी लास्ट क्वेश्चन में किया हमने, for zeros sir two s minus one equal to zero, once again two s minus one equal to zero. इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा बेटा, वन अपॉन में टू। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा बेटा, वन अपॉन में, but maybe call in other language, alpha equal to one by two, beta equal to one by two. Now apply concept, concept याद है ना बेटा, alpha plus beta equal to minus b by a और another alpha into beta equal to c by a. चलो सॉल्व करते हैं। What is the value of alpha, one by two, beta one by two equal to, what is the value of b? Now see your polynomial बेटा, नजर आ रहा है आपको sir, this is your b, this is your a and this is your c. Very good. Now sir what is the value of b? Sir negative 4, that means negative and negative 4. Very good. And what is the value of a? That means 4. Very good. Now आप now you have to take LCM. Sir LCM कितना आ गया, 2, 1 plus 1, that means यहाँ पर आपको पता चल गया होगा 4 upon 4. Very good. 2 upon 2, 4 upon 4, cutting कर दीजिए सर, equal to 1, cutting कर दीजिए 1 equal to 1, that means concept यहाँ कंप्लीट हुआ, रिलेशनशिप हमें मिल गई। अब इसे भी देख लीजिए, what is the value of alpha, 1 by 2 into 1 by 2 equals c. What is the value of c guys? Very good, 1 upon में what is the value of a? 4. Good, 1 upon में 4, that means we Have proved a concept between zeros and coefficient. Yes or no guys? That is the concept. That's why we did in previous class. Okay guys, now you can see your third question. देखिए अपना थर्ड, थर्ड क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन कहता है आपका, थर्ड कहता है six x square minus three and minus seven x. आप मुझे खाली इतना बताओ इस क्वेश्चन में सर ये क्या किसी जनरल फॉर्म जो है Quadratic Polynomial की ऐसे लिखी होती है? आपको खुद पता है जनरल फॉर्म क्या होती है सर, ए एक्स स्क्वायर होता है, फिर बी एक्स होता है, फिर प्लस में सी होता है। दैट मीन्स पावर टू, फिर पावर वन, फिर कांस्टेंट वैल्यू। बट सर यहाँ देखो तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर के बाद टर्म यहाँ चली गई, तो पहले इसको क्या करोगे, करेक्ट करोगे, करेक्ट करोगे, ठीक है। तो इस फॉर्म को करेक्ट करोगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स एंड माइनस का three. Now finally we got the exactly exactly what position of Quadratic Polynomial. Now first of all वही कंसेप्ट सेम लगा दो, middle term, middle term splitting. तो Middle Term Splitting में सिखाया था आपको, very good. Six x square multiply minus three, that means sir minus का eighteen x square and what is your middle term, minus का सेवन एक्स। नाउ कहीं कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। एटीन बताओ किस किस टेबल में आता है, one into eighteen, two into nine, nine into two and eighteen into one. और किसी अदर टेबल में आता है एटीन? अगर आता है तो बताओ। यस आता है ना, थ्री इंटू में सिक्स, सिक्स इंटू में थ्री। और किसी अदर टेबल में आता है एटीन? आता है, आता है, चलो ठीक है। अब एटीन लाना है, ऐसे फैक्टर तोड़ो कि प्लस माइनस करें तो सेवन आ जाए। आपको नजर आ रहा है टू में से नाइन गए माइनस सेवन। यस और नो? बहुत इजी कंसेप्ट है, आपके सारे, आपके सारे क्वेश्चनों में मेरा जो कंसेप्ट है वो अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। इतना परेशान नहीं होना कि आप लोग एलसीएम लोग कंफ्यूज हो जाओ। अच्छा एलसीएम लो, एलसीएम लोगे तो आप देखो इधर एटीन आया, टू नाइन जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, दैट मीन्स थ्री थ्री जा नाइन और टू, ठीक है। फैक्टर तोड़ो आप लोग, ठीक है, लेकिन अभी जब बड़ा फैक्टर आएगा तो परेशान हो जाओगे। अभी ठीक है, एलसीएम आप ऐसे भी कर सकते हो, आप फैक्टर ऐसे भी तोड़ सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से तो आपको इतना तो टेबल पता ही होना चाहिए कि सर ट्वेंटी तक टेबल आते हैं, अगर नहीं आता इनकेस तो एलसीएम ले लेना। चलो अब फैक्टर तोड़ देते हैं। सर अगर मैं इसे रफ करना चाहूँ तो यहाँ पे लिख देता हूँ, देखो सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस, बोलो बेटा सेवन एक्स माइनस का थ्री। फैक्टर तोड़ रहा हूँ मैं सेवन के, तो मेरे को पता चल गया सर ये रहा, बोलो माइनस का नाइन एक्स ले लो और प्लस का टू एक्स ले लो। मुझे पता चल गया ना मुझे ऐसा क्यों लेना पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पर माइनस लगाना है, और अगर ये माइनस प्लस माइनस होगा तभी तो माइनस सेवन आएगा। अब बताओ सिक्स और नाइन में मुझे अगर कॉमन लेना है, अगर सिक्स और नाइन में मुझे कॉमन, सिक्स और नाइन किसके टेबल में आते हैं तो पता चला थ्री में आते हैं, तो यहाँ पर कॉमन ले लो, तो यहाँ पर आ गया बेटा थ्री x कॉमन आ गया, इधर से बच गया टू एक्स माइनस का थ्री। अब बताओ टू और थ्री अगर आपको कॉमन नहीं लेना आता तो टू और थ्री किसके टेबल में आते हैं, वन के टेबल में। अगर प्लस वन कॉमन आ जाए तो टू एक्स माइनस में थ्री। आप मुझे खाली इतना बता दो ये और ये टर्म सेम है कि नहीं है? बिल्कुल सेम है, दैट मीन्स हम लोग बिल्कुल सही चल रहे हैं Middle Term Splitting में। अब बताओ मुझे नजर आ रहा है आपको? वेरी गुड। बताओ इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है? Sir two x minus three, इधर से बच गया आपका थ्री एक्स प्लस में one. Finally we got the factor of this polynomial. Yes और नो गाइस? हमें पॉलिनोमियल मिल चुके हैं। अब यहाँ पे लिख देता हूँ फोर जीरोस। क्या लिख देते हैं बेटा? फोर जीरोस, फोर जीरोस। अगर जीरोस के बारे में जानना है तो मुझे पता है sir two x minus three equal to zero and once again three, दोबारा से लिख देते हैं इसको three x plus one equal to zero. अब देखो बेटा two x equal to three and x equal to three upon में टू। वंस अगेन यहाँ पे भी देख लो minus one x equal to minus one upon में माइनस वन अपॉन में थ्री। आप मुझे इतना बता दो what may be call in other language sir, alpha and beta. Yes और नो? यस और नो? चलो कंसेप्ट देख लीजिए। फॉर कंसेप्ट के लिए alpha plus beta equal to minus b by a and alpha into beta equal to c by a. Alpha की वैल्यू कितनी है बेटा? थ्री बाई टू। बीटा की वैल्यू कितनी है फटाफट देख लो जल्दी से, minus one by three. And what is the value of b? Now you have to go in your in your polynomial. फटाफट देखो what is the value of a, six, b की वैल्यू माइनस सेवन और सी की वैल्यू माइनस थ्री। तो बी की वैल्यू पहले से माइनस पड़ी है, दैट मींस माइनस ब्रैकेट में फिर से माइनस अपॉन में ए, ए की वैल्यू कितनी है बेटा फटाफट देखो सिक्स। वेरी गुड। अब यहाँ पर बोलिए फटाफट three by two minus one by three. अब यहाँ पर क्या ले लीजिए एलसीएम, नाउ थ्री थ्री जा नाइन माइनस में थ्री टू, दैट मीन्स यहाँ पर आ गया सेवन अपॉन सिक्स। अगर यहाँ माइनस माइनस पॉजिटिव हो जा रहा है तो नाइन में से टू गए, सेवन अपॉन में सिक्स और इक्वल टू सेवन अपॉन में six. Finally we got the relationship between three zeros and coefficient, sorry finally we got the relation between two zeros and coefficient. Alpha into beta, alpha three by two, beta minus one by three and equal c by a. What is the value of c beta? Minus three. Very good, minus three. And what is the value of a? Six. Solve कर लीजिए इसको, ये से कट गया माइनस वन अपॉन टू एंड इसको भी कटिंग कर दीजिए तो आप बोलोगे सर माइनस का वन बाय टू। देखो पता चल गया ना, that's why we did the concept. Now next video में आप लोग इससे अगले क्वेश्चन देखने को मिलेंगे।
चलिए, thank you for watching, subscribe DURGESH CLASSES for more videos.